तेजस्वी प्रसाद यादव अपने आवास पर प्रवक्ताओं की बैठक बुलाते हैं और उस बैठक में सिर्फ राष्ट्रीय स्तर के प्रवक्ता नहीं, सिर्फ राज्य स्तर के प्रवक्ता नहीं, बल्कि जिले और प्रखंड स्तर के प्रवक्ताओं को बुलावा भेजा जाता है। उस बुलावे से पूरे देश भर में मौजूद तेजस्वी प्रसाद यादव के प्रवक्ता Tejashwi Yadav के आवास पर पहुंचते हैं और एक बहुत अच्छी बैठक होती है। उस बैठक में क्या बताया जाता है, यही खबर है। उस बैठक में Tejashwi Yadav ने कैसे भाजपा के मोडस ऑपरेंडी को अपने पार्टी में लागू कर दिया है, Tejashwi Yadav ने कैसे समझाया है कि भाजपा अपने प्रवक्ताओं के साथ क्या करती है और किस तरीके से उनके प्रवक्ता पूरे देश में घूम घूम कर अपने पार्टी का बखान करते हैं, यही Tejashwi Yadav ने अपने प्रवक्ताओं को बताया है। 2024 की तैयारी शुरू हो गई है, ये आप जानते हैं, लेकिन भाजपा के जैसा पीआर, भाजपा के जैसा मैनेजमेंट और भाजपा के जैसा तरीका किसी का भी नहीं है। Tejashwi प्रसाद यादव भाजपा के उन तमाम तरीकों को चाहते हैं अपने पार्टी में उतारना, ये बताना कि अगर आपको सही तरीके से पार्टी चलाना है तो आपको बहुत सारी चीजों पर ध्यान देना होगा। आप याद करिए, लमसम सात आठ महीने पहले की बात है, Tejashwi Yadav ने अपने मंत्रियों को और अपने विधायकों को कहा था, जिला अध्यक्ष का पावर आप लोगों से ज्यादा है, अगर कोई जिलाध्यक्ष किसी कार्यक्रम में है तो जो मंत्री और विधायक हैं वो जिलाध्यक्ष के पीछे खड़े रहेंगे। और उस वक्त ये कहा गया था, संगठन पर Tejashwi Yadav जोर दे रहे हैं। संगठन पर Tejashwi Yadav का जोर देने का मतलब क्या है? उसका मतलब यह है कि पार्टी का कोई भी पदाधिकारी जो होता है वो सबसे बड़ा होता है, भले वो कोई विधायक नहीं हो, भले वो कोई सांसद नहीं हो, भले वो किसी संवैधानिक पद पर नहीं हो, लेकिन जो पार्टी के संगठन के लोग होते हैं उनकी महत्ता हमेशा से ज्यादा रही है। आप भाजपा में देखिएगा, कोई मंत्री खड़ा रहेगा, अगर वहां जिलाध्यक्ष रहेंगे, अगर वहां प्रदेश अध्यक्ष रहेंगे, वो अवल भले किसी पद पर ना भी हो तो वो आदमी जो संवैधानिक पद पर है वो जिलाध्यक्ष के पीछे या फिर प्रदेश अध्यक्ष के पीछे खड़ा रहता है। Tejashwi Yadav ने इसी बारे में अपने मंत्री और विधायकों को समझाया था। उसके बाद जो प्रवक्ताओं की बैठक हुई है उसमें Tejashwi Yadav ने अपने प्रवक्ताओं को एक तरीके से ट्रेनिंग दी है, उनको बताया है कि कैसे कैसे आपको काम करना है, उनको ये समझाया गया है कैसे आपको जाकर अपनी बातों को रखना है। हाल के दिनों में हमने देखा है महागठबंधन की सरकार नौकरियां देकर भी राजनीति में पिछड़ रही है, क्योंकि भाजपा के प्रवक्ता, भाजपा के नेता, भाजपा के लोग बिहार के लोगों के दिमाग में ये डालने में सफल हो रहे हैं कि ये लोग तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं। कभी के के पाठक साहब, कभी सुधाकर सिंह, कभी कोई और आकर कुछ बोलकर चला जाता है और महागठबंधन के सरकार के बारे में भ्रांतियां फैलती हैं। Tejashwi Yadav ने अपने प्रवक्ताओं को बुलाकर इस बात की ट्रेनिंग दी है कि आपको अपना बात कैसे रखना है।
मुख्य तौर पर यह बताया गया है कि जो जातीय जनगणना कराया गया है उससे लोगों को क्या फायदा होगा, जो आरक्षण का प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत और बढ़ा दिया गया है उससे लोगों को क्या फायदा होगा। उसके बाद नरेंद्र मोदी की सरकार कौन-कौन से फ्रंट पर विफल रही है उसकी बात बताई गई है और बताया गया है कि जब भी आप कहीं जाएं, जब भी आप मीडिया में इंटरव्यू दें, जब भी आप जाकर अपनी बातों को रखें तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आप अपनी पार्टी का बात मजबूती से रखें और ऐसा कोई भी अनर्गल बयानबाजी ना करें जिसके चलते आपकी पार्टी की छवि खराब हो और लोगों के बीच गलत मैसेज जाए। तेजस्वी प्रसाद यादव लालू यादव के बेटे तो हैं, लेकिन लालू यादव के राजनीति के जो तौर तरीके थे उससे तेजस्वी यादव हमको लगता है कि सहमति नहीं रखते हैं। लालू यादव ठेठ आदमी थे, आईएएस से भंटा बैगन तुड़वाते थे, कुछ भी बोल देते थे, लेकिन तेजस्वी यादव खासा प्रोफेशनल पॉलिटिक्स करते हैं। एकदम इस बात में विश्वास रखते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम ज्यादा तेजी से फटे, लोगों के बीच में पहुंचे, तो आपको कायदे में रहना पड़ेगा। लालू यादव गंजी पहनकर बैठ जाते थे आईएएस के साथ, एसपी के साथ, लेकिन तेजस्वी यादव ये सब नहीं करते हैं और अपने प्रवक्ताओं को बुलाकर जो एक तरीके से ट्रेनिंग सेशन दिया गया है तेजस्वी के द्वारा, वो कहीं ना कहीं इस ओर इशारा कर रहा है कि तेजस्वी अपनी पार्टी को और प्रोफेशनल और, और मजबूत बनाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि भाजपा से किसी भी फ्रंट पर आरजेडी पीछे ना रहे और ऐसा कोई बयान कोई नेता ना दे दे जिससे वो फंस जाए या फिर लोगों के बीच में कोई गलत संदेश जाए और लोग उनकी पार्टी के बारे में कुछ भी निगेटिव सोचें। बाकी चुनाव के लिहाज से ये अच्छा कदम है। तेजस्वी यादव भाजपा के लिए काल तो बिहार में है ही, और अगर जो बात उन्होंने अपने प्रवक्ताओं को सिखाई है, उनके प्रवक्ताओं ने ये बात मान ली, तो समझिए कि खेल होना तय है। आपका इस पर क्या विचार है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।